Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Larsen and Toubro limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से twenty eight rupees पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड भी अप्रूव किया गया है गाइज, रिकमेंड किया गया है। इसमें ऐड किया गया सिक्स रुपीज़ का स्पेशल डिविडेंड भी जैसे कंपनी अगस्त 2023 में जो है सो दिया गया था और अभी twenty eight rupees पर इक्विटी शेयर के जो है सो डिविडेंड दे रही है। तो हम लोग चलते हैं गाइस, और इसका जो डिविडेंड है फिक्स रखा गया, डेट रखा गया ट्वेंटी जून 2024 का, जो कि गाइस हम चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को हम लोग कवर करेंगे। नंबर करोड़ में है, इनकम है sixty eight thousand one hundred twenty crore का, पिछले क्वार्टर में fifty nine thou-, fifty five thousand nine hundred sixty five crore का और मार्च 23 क्वार्टर में fifty nine thousand seventy six crore का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस sixty one thousand seven hundred ninety two crore का, पिछले क्वार्टर में fifty one thousand nine, one hundred ninety three crore का और मार्च 23 क्वार्टर में fifty three thousand one hundred sixty eight crore का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है इस बार का sixty four hundred twenty one point eight crore का, पिछले क्वार्टर में forty seven hundred seventy one point eight crore का और मार्च 23 क्वार्टर में fifty nine hundred seven crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है, लेकिन नेट प्रॉफिट कंपनी का है 5003 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में thirty five hundred ninety four point five crore का और मार्च 23 क्वार्टर में forty four hundred forty six point seven crore का ऑपरेटिंग नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS thirty one point nine five rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड की रिजल्ट कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है two lakhs twenty five thousand two hundred seventy crore का, 23 में one lakh sixty six thousand two hundred sixty nine crore का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है twenty thousand four hundred, sorry, two lakh four thousand eight hundred forty seven crore का, 23 में one lakh sixty nine thousand two hundred ninety six crore का एक्सपेंस था, जो कि एक्सपेंस में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 20,517 करोड़ का और 23 में 17,109 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी इंक्रीज है और नेट प्रॉफिट है कंपनी का इस बार पेश किया है। अगर हम देखेंगे तो 15,569 करोड़ का, 23 में 12,624 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। EPS ninety three point eight eight rupees का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो कंसोलिडेटेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है, क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग मार्जिन 10.78% का, प्रॉफिट मार्जिन 7.47% का, दोनों इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। और अगर हम सेगमेंट वाइज बात करें तो company infrastructure project, energy projects, hitech manufacturing, IT and technology services, financial services, development project, others, इन सभी को ऐड करके इस बार का इनकम हुआ, जो कि क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो गाइज इस बार का इनकम है Forty thousand five hundred seventy three crore का, पिछले क्वार्टर में thirty two thousand eight hundred twenty six crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में thirty seven thousand eight hundred fourteen crore का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। Expenses thirty seven thousand two hundred eighty four crore का, पिछले क्वार्टर में thirty thousand two hundred ten crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में thirty four thousand one hundred one crore का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में एक्सपेंस इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है इस बार का अगर देखा जाए तो thirty three hundred thirty nine crore का, पिछले क्वार्टर में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थर्टी सेवन हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट twenty six hundred sixty six crore का, पिछले क्वार्टर में twenty one hundred thirty six crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थ्री थाउजेंड टू करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। EPS nineteen point three eight rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत अच्छे रिजल्ट पेश किया। बस क्वार्टर स्टैंडअलोन का प्रॉफिट जो है थोड़ा सा डाउन देखने को मिला था और ऑर्डर इस बार अगर देखा जाए तो थ्री लाख करोड़ का एक्सीड किया है, इनफ्लो ऑर्डर किया है, मतलब कि इनफ्लो किया जो कि ईयर ऑन ईयर में थर्टी वन परसेंट का इंक्रीज किया। रेवेन्यू भी two point one two one lakh crore का इंक्रीज किया जो इस बार जनरेट हुआ, जो कि ट्वेंटी वन परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कंसोलिडेटेड में ट्वेंटी फाइव परसेंट का ईयर ऑन ईयर में ग्रोथ हुआ है। बोर्ड ने ट्वेंटी एट पर रुपीज पर इक्विटी शेयर का जो कि फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड पेश किया है। और गाइस कंपनी की ओर से गाइस सभी पैरामीटर्स अगर देखें तो बहुत अच्छी तरह से परफॉर्मेंस किया है। तो गाइस ओवरऑल कंपनी बहुत अच्छे रिजल्ट पेश किया। अगर इसके शेयर्स की बात करें तो thirty four hundred eighty six point eight crore पे, sorry thirty four hundred eighty six point eight five rupees पे क्लोज किया था और वन पॉइंट सेवन परसेंट की प्रॉफिट इस बार आज के दिन देखने को मिला है। लेकिन कंपनी के शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन है। वन मंथ में एट परसेंट का लॉस है, सिक्स मंथ्स में सिक्सटीन परसेंट का प्रॉफिट। तो गाइस कंपनी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन है, तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री तो आप कर सकते हैं। गाइस कंपनी बहुत अच्छी परफॉर्म किया है और अब यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।